Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 की maths book chapter 14 smart charts. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। How many hours all of us enjoy watching television और लिसनिंग टू द रेडियो। तो हम सभी इंजॉय करते हैं टेलीविज़न देखना और रेडियो सुनना, तो ये दोनों हम लोग इंजॉय करते हैं, ठीक है। How much time do we spend in this. अब हम लोग कितना सारा टाइम इसके ऊपर स्पेंड करते हैं, यानी कि जो टेलीविज़न देखते हैं या रेडियो सुनते हैं, इसके पीछे हम लोग कितना टाइम स्पेंड करते हैं। Note the time you spend in front of a TV और रेडियो एवरी डे। अब आपको बताना है कि आप कितना टाइम स्पेंड करते हैं, आप टीवी के सामने बैठ के या फिर आप रेडियो सुनते हैं, तो हर दिन कितना टाइम स्पेंड करते हैं। Do this for 1 week. तो आपको ये 1 वीक के लिए करना है। The time spend in a week is dash hour, ठीक है। तो अब देखिए, आप जो वीक में आप स्पेंड करते हैं तो कितना आवर आप देखते हैं, यानी कि एक हफ्ते में आप कितना देखते हैं। तो जैसे कि आप टेलीविज़न देखते हैं तो आप हाफ आवर देखते होंगे या 1 आवर देखते होंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप देखते हैं, देखते हैं, ठीक है। उसके बाद रेडियो कितने देर सुनते हैं। So in a month you spend about 30। अब आप देखिए, आप एक मंथ में कितना स्पेंड करते हैं, तो 30 और मल्टी कर देंगे इसे 1 से, ठीक है। अगर 1 आवर भी अगर रोज़ देखते हैं तो महीने में कितना देखेंगे, 30 multi 1 is equal to 30 hours, यानी कि 30 आवर्स देखते हैं। Find out from your friends the time they spend in a week. अब आपको अपने फ्रेंड से पता लगाना है कि वो लोग कितना स्पेंड करते हैं एक वीक में, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे कि एक टेबल दिया हुआ है, how many hours they watch TV और listen to the radio in a week. अब यहाँ पे वो लोग कितने घंटे टीवी देखते हैं या, अ, रेडियो सुनते हैं, ठीक है। तो ये एक वीक का निकालना है। नंबर ऑफ चिल्ड्रन, अब देखिए नंबर ऑफ चिल्ड्रन इसमें बताना है। तो देखिए जैसे कि मोर देन 6 आवर्स, 6 आवर्स से भी ज़्यादा कितने बच्चे, अ, टीवी देखते हैं या रेडियो सुनते हैं। तो ये सारे लिस्ट यहाँ आपको बनाना है। तो ये सारा काम आपको खुद करना है, जैसे फ्रेंड से पता लगाइएगा, उसके बाद आप लिखिएगा। तो 6 घंटे से भी ज़्यादा देखता है कितना बच्चा, हो सकता है 5 बच्चा देखता हो, तो 5 लिख सकते हैं यहाँ पे। 6 आवर्स, अब 6 आवर्स कितने बच्चे देखते हैं, तो हो सकता है कि, अ, 4 बच्चे देखते हों, ठीक है। 5 आवर्स 2 बच्चे, ठीक है। उसके बाद 4 आवर्स तो कितने बच्चे देखते हैं, हो सकता है 9 बच्चे। 3 आवर्स, अ, 7 लिख सकते हैं। 2 आवर्स कितने बच्चे देखते हैं, तो 8 लिख सकते हैं, ठीक है। 1 आवर्स कितने देखते हैं, थ्री बच्चे, ठीक है। उसके बाद जैसे कि zero hours do not watch, जो कि बिल्कुल ही टीवी नहीं देखते, तो कितने बच्चे ऐसे हो सकते हैं? एक बच्चे, ठीक है। तो इस तरह से आप लिस्ट बनाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे लिखा है from your table, watching TV, listening to the radio, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दिया गया है dash children spend more than six hours in a week. अब देखिए छः घंटे से भी ज़्यादा कितने बच्चे स्पेंड करते हैं, तो देखते हैं छः घंटे से भी ज़्यादा कितने, पाँच बच्चे हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फाइव, ठीक है। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग इसे बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम फाइव। इसके बाद है dash children spend no time at all. तो कौन से बच्चे ऐसे हैं जो बिल्कुल टाइम स्पेंड नहीं करते हैं, बिल्कुल ही टीवी नहीं देखते, ऐसे कितने बच्चे हैं? तो एक बच्चे हैं, ठीक है, जो टीवी नहीं देखते, तो यहाँ पे हम लिखेंगे वन। उसके बाद है most children spend dash hours in a week. अब देखिए कितने बच्चे जो हैं वो जो है सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं एक वीक में। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो बच्चे स्पेंड करते हैं तो नाइन चिल्ड्रन हैं, ठीक है। अब वो कितने आवर स्पेंड करते हैं? फोर आवर। फोर आवर वाले जो बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे four. Dash children spend more than three hours. अब कितने बच्चे ऐसे हैं जो कि मोर देन थ्री आवर यानी कि तीन घंटे से भी ज़्यादा स्पेंड करते हैं, तो तीन घंटे से भी ज़्यादा कितने बच्चे स्पेंड करते हैं, तो यहाँ पे हम देखेंगे। तो देखिए काउंट कर लेते हैं जो कि तीन घंटे से भी ज़्यादा जो है टाइम स्पेंड करते हैं तो वो है फोर आवर्स। देखिए nine children, nine, two, four और फाइव, कितना हो गया ये ट्वेंटी, ठीक है। इसे काउंट करके हम लिखेंगे यहाँ, यानी कि ट्वेंटी चिल्ड्रन ऐसे हैं जो तीन घंटे से भी ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं टीवी और रेडियो के सामने, ठीक है। तो इसी तरह से इसे फिल करना है। इसके बाद है which programme. There are different types of programs on TV और radio such as cartoons, news, sports, music, plays, serials. तो देखिए बहुत सारे प्रोग्राम्स आते हैं टीवी के, टीवी पर डिफरेंट टाइप के प्रोग्राम देते हैं या रेडियो पर भी देते हैं, आप सुनते हैं। जैसे टीवी पे आप कार्टून देखेंगे, ठीक है, sports, music, plays, serials, news और रेडियो पे भी न्यूज़ सुनेंगे। तो ये सारे प्रोग्राम्स आते रहते हैं। Juhi's father likes watching serials. Juhi के जो फादर हैं वो सीरियल देखना पसंद करते हैं। हर मदर लाइक्स स्पोर्ट्स, और उसकी जो माँ है मदर, वो स्पोर्ट्स पसंद करती है। जूही लाइक्स न्यूज़ प्रोग्राम्स, और जूही न्यूज़ प्रोग्राम्स पसंद करती है।
Ask people in your family to name one program they like and one program they dislike. Make a table. अब देखिए अपने फैमिली में आपको लोगों से पूछना है कि उन्हें कौन सा प्रोग्राम ऐसा है जो कि पसंद आता है, कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जो उन्हें पसंद नहीं आता है। एक एक का नाम लिखना है यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे है दिया गया है आपका फैमिली मेम्बर, ठीक है। जैसे कि फैमिली मेम्बर है तो मदर है, तो मदर को जैसे कि प्रोग्राम दे लाइक, तो कौन सा प्रोग्राम उन्हें पसंद आता है, तो जैसे कि स्पोर्ट्स, ठीक है। तो ये सारे आप पूछ के बनाएंगे, ठीक है। स्पोर्ट्स हो गया, उसके बाद अब कौन सा प्रोग्राम नहीं अच्छा लगता है उन्हें, तो हो सकता है न्यूज़ अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। उसके बाद देखिए फादर को, फादर को जैसे न्यूज़ अच्छा लगता है। उसके बाद हो सकता है कार्टून अच्छा नहीं लगता हो, ठीक है, तो कार्टून लिख देंगे। उसके बाद जैसे कि जूही को, ठीक है, जैसे जूही है या आप अपने अकॉर्डिंग आप लिस्ट बनाएंगे तो जो भी है आप अपना यहाँ पे नाम लिखेंगे। तो ये जैसे कि कार्टून अच्छा लगता है, कार्टून लिखेंगे। और कौन सा प्रोग्राम नहीं अच्छा लगता है, तो हो सकता है मूवी नहीं अच्छा लगता हो, तो मूवी लिख दिए, ठीक है। उसके बाद जैसे कि आप ग्रैंड ग्रैंड फादर का ले सकते हैं, ठीक है, ग्रैंड फादर का यहाँ पे लिख सकते हैं। तो उन्हें जैसे कि हो सकता है सीरियल अच्छा लगता हो या मूवी अच्छा लगता हो, ठीक है, मूवी अच्छा लगता हो, स्पोर्ट्स अच्छा नहीं लगता हो। उसके बाद आप एक ले सकते हैं अपने ब्रदर का ले सकते हैं, ठीक है, जैसे कि ब्रदर का है तो ब्रदर को जैसे कि सॉन्ग अच्छा लगता हो, ठीक है, सॉन्ग सुनना अच्छा लगता हो। उसके बाद डांस अच्छा नहीं लगता हो, ठीक है। उसके बाद सिस्टर का ले सकते हैं, सिस्टर को जैसे कि उसे कार्टून अच्छा लगता हो, सिस्टर को भी, ठीक है, कार्टून लिख सकते हैं। और उसे जैसे कि स्पोर्ट्स अच्छा नहीं लगता हो या सीरियल अच्छा नहीं लगता हो, तो बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम आते हैं जिसका कि आप लिस्ट बना सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग आप अपने फैमिली में पूछ के उसके बाद ही आप इसे बनाएं, ठीक है। तो इस तरह से आप बनाएंगे। उसके बाद है क्वेश्चन कि the kind of program most family members like.
अब देखिए कौन सा प्रोग्राम ऐसा है जिसे कि ज़्यादातर जो है फैमिली मेम्बर पसंद कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए कौन सा प्रोग्राम ऐसा है जिसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए sports, news, cartoon, movie, song, cartoon. तो देखिए कौन कौन सा आया है, जैसे कि ज़्यादा आया है तो कार्टून और कार्टून, ठीक है, दो बार कार्टून आया है, यानी कि कार्टून को ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कार्टून, ठीक है। और देखिए the kind of program most family members dislike. अब कौन सा प्रोग्राम ऐसा है जो कि डिसलाइक किया जा रहा है, जो नहीं अच्छा लग रहा है। तो जैसे है स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स दो बार स्पोर्ट्स है, ठीक है। और देखिए डांस, मूवी, कार्टून एक बार, न्यूज़ और स्पोर्ट्स, यानी कि स्पोर्ट्स दो बार है, ठीक है। स्पोर्ट्स को नहीं अच्छा, नहीं अच्छा लग रहा है तो यहाँ हम लिखेंगे स्पोर्ट्स, ठीक है। तो इसी तरह से इसे बनाएंगे। इसके बाद है find out from twenty friends the programs they like and dislike and write in a table. अब देखिए यहाँ पे आपको ट्वेंटी फ्रेंड्स से पता करना है प्रोग्राम के बारे में कि उन्हें कौन सा अच्छा लगता है, कौन सा नहीं अच्छा लगता है, और इस टेबल में लिखना है, ठीक है। तो ये सारे आप अपने फ्रेंड से पता करके इसके बाद लिखेंगे। तो जैसे है काइंड ऑफ प्रोग्राम, तो news, number of children liking it, जो जो बच्चे इसे पसंद कर रहे हैं, कितने बच्चे पसंद कर रहे हैं, number of children disliking it, और कितने बच्चे इसे डिसलाइक कर रहे हैं, ठीक है। ट्वेंटी का लिस्ट बनाना है। तो जैसे कि न्यूज़ का आप लिस्ट बना सकते हैं कितने बच्चे को अच्छा लग रहा है, जैसे कि आप बना सकते हैं फोर को अच्छा लग रहा है, जैसे आ, इसमें दो को अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे है सिक्स को अच्छा लग रहा है, पसंद कर रहे हैं, थ्री को नहीं अच्छा लग रहा है। कार्टून कार्टून जैसे है फाइव को अच्छा लग रहा है, उसके बाद कार्टून जैसे कि सेवन को अच्छा नहीं लग रहा है। कॉमेडी शोज़ है तो एक को अच्छा नहीं लग रहा है, और ये जो है दो को अच्छा नहीं लग रहा है। स्पोर्ट्स, ये जो है आपको ट्वेंटी के अंदर ही आपको बनाना है, ट्वेंटी का लिस्ट बनाना है। तो जैसे इसमें सेवन को अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है, और यहाँ पे जैसे वन को अच्छा नहीं लग रहा है स्पोर्ट्स। तो इस तरह से आप इसे काउंट करेंगे कितने को अच्छा लग रहा है, कितने को नहीं अच्छा लग रहा है। ट्वेंटी का ही लिस्ट बनाना है।
तो ये आप अपने अकॉर्डिंग अपने दोस्तों से पूछ के आप ये बनाएंगे। Which kind of program is liked by most children. अब कौन सा प्रोग्राम ऐसा है जो कि मोस्ट चिल्ड्रन के द्वारा पसंद किया जा रहा है, ज़्यादातर बच्चे पसंद कर रहे हैं, कौन सा प्रोग्राम ऐसा है? तो देखिए कितने बच्चे, यानी कि ज़्यादातर अच्छा लग रहा है जिसे, वो सेवन है, ठीक है। सेवन बच्चे को स्पोर्ट्स अच्छा लग रहा है, तो लिख देंगे कितने को, सेवन को, सेवन चिल्ड्रन को। Which kind of program is disliked by the least number of children. अब कौन सा प्रोग्राम ऐसा है जो कि बहुत कम बच्चे को पसंद आ रहा है, ठीक है। तो स्पोर्ट्स है, तो देखिए स्पोर्ट्स यहाँ पे हम आ, हाँ स्पोर्ट्स सबसे ज़्यादा को पसंद आ रहा है, तो यहाँ पे हम कुछ और दे देते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम फाइव दे देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम फोर कर देते हैं, ठीक है, यानी कि सबसे कम बच्चे को जो अच्छा लग रहा है, तो यहाँ हम न्यूज़ दे देते हैं क्योंकि ये टू है, ठीक है, यानी कि दो बच्चे को न्यूज़ पसंद आ रहा है, सबसे कम बच्चे का यहाँ पे पूछा जा रहा है। How many children like sports program, तो कितने बच्चे को स्पोर्ट्स प्रोग्राम पसंद आ रहा है, तो सेवन को अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे seven. Is there any kind of program not liked by anyone, तो कोई भी ऐसा प्रोग्राम है जो कि किसी के द्वारा पसंद नहीं किया जा रहा है, कोई भी पसंद नहीं कर रहा है। इफ़ यस या no, if yes which one, अगर हाँ है तो कौन सा है ऐसा, ठीक है, तो कोई भी नहीं है, ठीक है, तो हम यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद है who is my friend, I have a friend with me always, मेरे पास एक एक फ्रेंड है जो कि मेरे साथ हमेशा रहता है। In the nights and through the days, night में भी रहता है और दिन में भी रहता है, ठीक है, दिन और रात दोनों में रहता है। When I run he runs with me, और जब भी मैं दौड़ता हूँ तो वो भी मेरे साथ साथ रहता है। Sometimes I lead sometimes he, तो वो मेरे साथ साथ ही चलता है। When it's dark he can't be seen, अगर डार्क हो जाता है तो वो मुझे नहीं दिखता है, मैं नहीं देख सकता उसे। Do you know which friend I mean, तो क्या आप जानते हैं कि वो वो फ्रेंड जो है वो कौन है? तो देखिए वो फ्रेंड कौन है, तो यहाँ पे आप देख के समझ सकते हैं। तो ये फ्रेंड कौन है, ये इसका शैडो है, ठीक है, इसका जो छाया है वो है, तो वो हमेशा उसके साथ रहता है, ठीक है।
अब देखिए इसमें क्या है, read the poem carefully and answer these questions. तो उस पोएम को केयरफुली पढ़ना है और आंसर देना है क्वेश्चन का। तो which word comes most often in the poem, तो कौन सा वर्ड ऐसा है जो कि सबसे ज़्यादा बार आया है इस पोएम में, ठीक है। तो देखिए कौन सा वर्ड ऐसा है, तो आप देख सकते हैं आई, ठीक है, आई आई आई, ये जो है ना आई, ये कितने बार, चार बार आया है, ठीक है, सबसे ज़्यादा बार आया है। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे आई, ठीक है। इसके बाद है which words come most often in the poem, तो आई आया है और ये कितने बार आया है, चार बार आया है। Which letter has been used most, तो कौन सा लेटर जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं उसे भी। तो देखिए इसमें आपका जो ज़्यादातर यूज़ हुआ है तो ए, देखिए ए, इसमें भी ए है, ठीक है, और आप देख सकते हैं यहाँ भी ए है, यहाँ ए है और यहाँ भी ए है और इस लाइन में भी इसमें ए नहीं है, ठीक है। और इसमें देख सकते हैं यहाँ पे ए है और इसमें भी ए है और यहाँ पे भी ए है, यानी कि ए जो है वो ज़्यादातर यूज़ हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए। इसके बाद है which letter comes the least, कौन सा लेटर सबसे कम यूज़ हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा लेटर सबसे कम यूज़ हुआ है। ए तो सबसे ज़्यादा यूज़ हुआ है और सबसे कम जो यूज़ हुआ है, तो इसे आप आ, खुद चेक करके आप लिख सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि डब्ल्यू, डब्ल्यू इसमें डब्ल्यू है, ठीक है, हो सकता है डब्ल्यू कम यूज़ हुआ हो, ठीक है, या हो सकता है आई, आ, आई का कम यूज़ हुआ हो, ठीक है। और ये सारी चीज़ आप खुद करेंगे, ठीक है। आप अपने से चेक करके, हो सकता है डब्ल्यू आई या आई आई या ई आई कुछ भी आ सकता है, तो इसे आप चेक करके लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद है take a paragraph you like from your language text book, read carefully and find out. अब इसमें देखिए आपको एक पैराग्राफ लेना है, ठीक है, अपने टेक्स्ट बुक्स में आपको पैराग्राफ, आपको पैराग्राफ लेना है, उसे आपको केयरफुली पढ़ना है, ठीक है। और उसमें जिस तरह से आपने इस पोएम में पढ़ा कि किस तरह से ये लिखा हुआ है, इसी तरह से आपको एक पैराग्राफ लेना है, कोई भी ले सकते हैं आप, ठीक है। और उसमें आपको पता लगाना है, जैसे कि which word comes most often, कितनी बार आया है, कौन सा वर्ड है, ठीक है, हाउ मैनी टाइम्स कितनी बार आया है और कौन सा वर्ड है, चाहे ए हो या बी हो, जो भी वर्ड है वो आपको लिखना है, ठीक है।
उसके बाद जैसे आपका हो गया which word comes least often, अब कौन सा वर्ड ऐसा है जो कि सबसे कम बार यूज़ हुआ है, ठीक है। तो ये वर्ड लेना है, ठीक है, ये लेटर नहीं है। तो जैसे है कि आई है, ही है, वॉज है, देयर है, तो कोई भी वर्ड है ये लिखना है आपको। उसके बाद है the letter used most often is, अब कौन सा लेटर सबसे ज़्यादा बार यूज़ हुआ है, लेटर लेना है आपको। उसके बाद है the letter used least often is, अब जो सबसे कम बार यूज़ हुआ है उस लेटर को लेना है, ठीक है। तो ये सारे काम आपको खुद करना है। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, इससे आगे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो आप इतना ही पढ़िए, रिवीजन कीजिए और कैसा लगा आपको मेरा पढ़ाना मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.